Hello everyone, welcome to my channel simple beauty solutions. Friends, आज की रेमेडी बहुत ही असरदार होने वाली है, जो कि आपके चेहरे को बहुत ही गोरा और सुंदर बनाने में बहुत हेल्प करेगी। ये नुस्खा इतना ज़्यादा असरदार है कि एक ही बार के इस्तेमाल से आपका चेहरा खिल उठेगा। इस नुस्खे में मैं आपको बताऊंगी कि आप दूध में ऐसी कौन सी चीज़ मिलाकर लगाएं जिससे कि आपका चेहरा बेहद ही गोरा और बेदाग हो जाएगा। जो चेहरे पर धूप की वजह से टैनिंग हो जाती है, चेहरा काला पड़ जाता है, स्किन पर दाग धब्बे हो जाते हैं, ये उन सबको हटाएगा और आपके चेहरे को दूध जैसा गोरा बनाएगा। इस रेमेडी को आप दोनों बॉयज़ एंड गर्ल्स यूज़ कर सकते हैं। आप इसे अपने छोटे बच्चों पर भी अप्लाई कर सकते हैं। ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल रेमेडी है और ये आपको एकदम इंस्टेंट रिजल्ट्स देगा। एक ही बार के इस्तेमाल से आपको अपने चेहरे में डिफरेंस नज़र आएगा, आपका चेहरा बहुत ही ब्राइट और ग्लोइंग नज़र आएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा कच्चा दूध। इसके लिए आप उबला हुआ दूध नहीं ले सकते। इस नुस्खे के लिए आपको कच्चा दूध ही लेना है, गाय का कच्चा दूध। कच्चा दूध हमारे चेहरे के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। ये चेहरे पर से सारी गंदगी को हटाता है, कालेपन को हटाता है, दाग धब्बों को दूर करता है। कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो कि हमारी स्किन की ऊपरी सतह को जेंटली एक्सफोलिएट करता है और सारी डेड स्किन को रिमूव करता है। सबसे पहले आप एक कटोरी में चार चम्मच कच्चा दूध लीजिए। जो दूसरी चीज़ हमें इसमें मिलानी है वो है गुलाब जल यानी रोज़ वाटर। आप किसी अच्छी क्वालिटी का गुलाब जल लीजिए। रोज़ वाटर एक नेचुरल क्लेंजर की तरह काम करता है और स्किन को नेचुरली साफ करता है। ये चेहरे पर से सारी गंदगी को हटाता है और चेहरे के पीएच लेवल को भी मेंटेन रखता है। अब आप एक चम्मच भर के इसमें रोज़ वाटर यानी गुलाब जल ऐड कीजिए। अब जो तीसरी चीज़ हमें इसमें मिलानी है वो है Aloe Vera Gel. आप किसी भी ब्रांड का hundred percent pure aloe vera gel ले सकते हैं। मैं यहाँ प्लम का Aloe Vera Gel ले रही हूँ जिसमें ना ही कोई कलर है और ना ही कोई खुशबू है। तो आप ऐसी ही अच्छी क्वालिटी का कोई भी Aloe Vera Gel ले सकते हैं। Aloe Vera Gel हमारी स्किन पर से दाग धब्बों को दूर करता है, हमारी स्किन को टाइटन करता है, हमारी स्किन को रिजुविनेट करता है। हमारी स्किन जो बहुत डल पड़ जाती है, Aloe Vera Gel हमारी स्किन को एक ग्लो देता है। अब आप इसमें एक चम्मच भर के Aloe Vera Gel ऐड कीजिए। आप चाहें तो इसमें जो फ्रेश Aloe Vera Gel होता है जो हम नेचुरल लीफ से निकालते हैं उसे भी ऐड कर सकते हैं। अब जो आखिरी चीज़ हमें इसमें मिलानी है वो है एक टेबलस्पून आमंड ऑयल यानी बादाम का तेल। आप इसमें जो रोगन बादाम शीरीन तेल आता है वो मिला सकते हैं या और कोई भी जो हंड्रेड परसेंट प्योर आमंड ऑयल हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। एक चम्मच भर के आमंड ऑयल इसमें ऐड कर दीजिए। आमंड ऑयल हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, हमारी स्किन पर से दाग धब्बों को दूर करने में बहुत हेल्पफुल होता है, हमारी स्किन को नेचुरली टाइटन भी करता है और हमारी स्किन को जवां बनाए रखने में हेल्प करता है। अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए।
और हमारा बेहतरीन नुस्खा बनकर एकदम तैयार है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसको यूज़ कैसे करना है जिससे कि आपको इसके मैक्सिमम बेनिफिट्स मिले। आप एक कॉटन बॉल लीजिए, अच्छे से कॉटन को इस सोल्यूशन में डिप करके जैसे मैं अपने हैंड पर अप्लाई कर रही हूँ उसी तरीके से आपने अपने चेहरे पर और गर्दन पर अप्लाई करना है। इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से अपने पूरे चेहरे पर लगा लीजिए और फिर इसे सूखने के लिए आप पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ दीजिए। जैसे ही सूख जाए तो आप गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धो लीजिए। इस नुस्खे को आपको रात को सोने से पहले अप्लाई करना है। एक ही बार के यूज़ में आप देखेंगे कि आपकी स्किन कितनी स्मूथ, सॉफ्ट एंड ग्लोइंग बन जाएगी। ये नुस्खा आपके चेहरे पर से कालेपन को दूर करेगा, आपके चेहरे को गोरा बनाएगा, चमकदार बनाएगा और बेदाग बनाएगा। इसमें हमने सब नेचुरल चीज़ें यूज़ करी हैं जो कि बहुत आसानी से आपके घर में मिल जाएंगी, तो इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। आप इसे अपने बच्चों पर अप्लाई कर सकते हैं, आप किसी भी एज ग्रुप के हों आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। आपको इसको रोज़ रात सोने से पहले इस्तेमाल करना है और कुछ ही दिनों में ये आपके चेहरे को एकदम जवां, खिला और चमकदार बना देगा। तो फ्रेंड्स, इस आसान सी पर असरदार रेमेडी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपका कैसा एक्सपीरियंस है वो नीचे मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी यूज़फुल लगा हो तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी फ़ायदेमंद नुस्खे के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Take care and bye bye.